हेलो गाइस, देखिए आज हम बनाएँगे lauki ka halwa। ये हमने एक घर की लौकी ले ली है और इसे साफ करके धो के छिलके हम इसके कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद गाइस हम जो लोग बच्चे लौकी नहीं खाते हैं तो आप lauki ka halwa बना के देखिए, आपके बच्चे ज़रूर खाएँगे। बच्चे क्योंकि लौकी की सब्ज़ी खाने में आनाकानी करते हैं। देखिए हम कद्दू को कद्दू, लौकी को कद्दूकस करते हैं और जब हम कद्दूकस करते रहते हैं तो इसे हम कढ़ाई में डालेंगे। कुछ नहीं करना है गाइस, हमने बहुत सरल तरीके से lauki ka halwa तैयार हो जाता है। बस कढ़ाई में डालिए और इसका जो पानी होता है उसे पूरा सुखाइए। जब पूरा पानी लौकी का जब सूख जाए, जैसे लौकी जब पूरी पानी में पक जाएगी, जब लौकी पूरी सूख जाएगी तो फिर हम उसमें एक गिलास इसमें हम दूध ऐड करेंगे। फिर हम इसे दूध में पकाएँगे। और लौकी देखिए अब हमारी दूध के संग पक रही है और जैसे ही हमारी लौकी मतलब दूध के संग पूरी पक जाएगी तो फिर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अब चीनी इसमें घुलेगी और ये बढ़िया तरीके से लौकी में पूरी मिक्स हो जाएगी। और देखिए हम इसे हिलाते रहेंगे ताकि दूध भी ना फटे और लौकी में चीनी भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब जब दूध हमारा पूरी तरीके से हो जाएगा तो फिर हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं भी है तब भी कोई बात नहीं, आप बिना मिल्क पाउडर के भी इसे बना सकते हैं। मिल्क पाउडर डाल करके हम इसे थोड़ा हिलाएँगे और इसे पूरा इसको ड्राई करेंगे अब। और जैसे हमारा इधर ये पकते रहेगा तो हम अब इसका फिर हम जब हम मिल्क पाउडर डाल के इसे पकाना पकाएँगे तो फिर हम इसका तड़का तैयार करेंगे। हम एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा हम घी डालेंगे एक चम्मच, और घी जैसे ही हमारा मेल्ट हो जाए तो हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स जो भी आप पसंद करते हैं, ड्राई फ्रूट या जो भी आपके घर में पड़े हों, जैसे काजू बादाम, तो आप इसमें थोड़ा सा उन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे उनको हल्का सा, ताकि देखिए गाइस जले ना। इससे पहले ही आप गैस ऑफ कर दीजिए। और जैसे ही हल्की सी खुशबू आने लगे ड्राई फ्रूट्स में, और उधर हमारा हलवा भी तैयार हो जाएगा लगभग लगभग। अब हम ड्राई फ्रूट्स को इनमें मिक्स कर देंगे। जैसे ही हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाला, देखिए गाइस अभी पकने ही वाला है, हम फटाफट से इसे मिक्स करेंगे। और ये अब देखिए इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ गई है कि हमारा lauki ka halwa बनके बिल्कुल अब रेडी ही हो चुका है। देखिए गाइस अब हम इसे सर्व करेंगे। और जो बच्चे लौकी नहीं खाते हैं, गारंटी के साथ कहती हूँ कि वो lauki ka halwa ज़रूर पसंद करेंगे। हेलो गाइस, पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड चैनल।